Hello friends, good morning, आज की इस वीडियो में गवाबा की बात करते हैं, जिसको हिंदी में अमरूद भी बोलते हैं। आप इसको जब भी मिले, आप इसको जरूर खाएं, और खास बात कि इसके अंदर इतने महत्रपून केमिकल्स हैं, कि पूरी सरीर की और बेवस्था जो भी चल रही होगी, उसको दुरूस्त करने की छमता रखता है। खास बात अमरूद को रात को नहीं खाएं। सुबह खाएं, दोफर में खा सकते हैं, साम को चार बज़े तक खा सकते हैं इसको और खाने ते समय स्वाद बढ़ाने के लिए इस पर काली मिर्च और काला नमक छिड़के खा सकते हैं। और इसके अंदर इतने काम के केमिकल्स हैं कि आप चौक जाएंगे पूरी प्रापर्टी जिसको जानके तो साइट में बस इतना समझ लेजे कि इसमें 100 ग्राम अगर आप लेते हैं तो इनर्जी 285 किलो जूल, फैट 0.95 ग्राम है, प्रोटीन 2.55 ग्राम और लाइकोपीन 5.2 ग्राम है लाइकोपीन इतना अच्छा केमिकल्स हैं एंटी ऑक्सिडेंट पाया जाते हैं इसमें कि कैंसर तक को रोकने की छमता रखता है तो आपसे रिक्रेस्ट है मेरी कि जब भी आपको अमरूत दिखे आप अमरूत जरूर खाएं पका अमरूत खाएं कच्चा नहीं खाना है क्योंकि कच्चे से बेनिफिसियल इफेक्ट बहुत कम हो जाते हैं तो पका अमरूत का सेवन जरूर करें कार्भोहेडरेट्स 100 ग्राम में 14-3-2 ग्राम है सुगर्स 8.92 ग्राम है और डायटरी फाइबर्स 5.4 ग्राम होने की वज़ा से पेट की सारी दिक्कतों को दुरूष्ट कर देता है और इंटेस्टाइन में जो कुछ भी दिक्कते चल रही होती है कब्ज, कांस्टिपेशन, बवासिर वाली इन सब को दुरुष्ट करता है आप इसको अगर यूज़ करेंगे तो एकडम चौक जाएंगे कई दवाईयों का बाप है अम्रूत यूँ समझ लेजे कि अगर आप अम्रूत खाते हैं तो कई दवाईयों आपको नहीं लेनी पड़ेंगी बिटामिन के अगर बात करें तो बिटामिन A 31 माइक्रोग्राम है अब बीटा कैरोटीन 374 माइक्रोग्राम है और थाइमीन 0.067 मिलिग्राम है तो इसके अंदर इतने काम के केमिकल्स हैं कि जो नर्फ से रिलेटेर जो डिसाडर है अम्रूत खाने से मस्तिस के सनाईयों को भर पूर सक्ति मिलती है यह मस्तिस को सांत रखता है और नित्यमरूत खाने से मस्तिस का संतुलन स्वस्त रहता है ठीक रहता है तो जो कुछ भी फ्री रेडिकल्स के इंपेक्ट के वाज़े से सरीर में जो नार्मलिटी चलती है उसको सही कर देता है विटामिन बीटू के अगर बात करें तो 0.04 मिलिग्राम नियासीन 1.084 ग्राम और पैंथोनिक एसिड 0.451 मिलिग्राम है अब विटामिन B6 0.11 मिलिग्राम है तो दिखें यह जो नर्व को जो डैमेज होता है ना फ्री रेड कल से उसको भी ठीक करता है तो नियूरोनल डिसाडर जो हों होंगे वो सब भी सही करने की छमता रखता है इसके अंदर और अमरूत खाने से कबज तो निश्चित दूर होगी आप चौक जाएंगे पता नहीं क्या-क्या लोग खाते रहते हैं लेकिन इसको खाते ही दूसरे दिन आप देखेंगे एकदम पेट साफ तो आधी बिमारिय खत्म विटामिन B9 49 माइक्रोग्राम है अब विटामिन C 228.3 मिलिग्राम है और विटामिन K 2.2 माइक्रोग्राम है तो आप इसको अमरूत का जरूर सेमन करें और इस तरह से आप कही बिमारियों को शरीर में पनपने से रोक सकते हैं पाइल्स और इभेन से अपने दोस की भी प्रापरटीज को खतम कर देता है मिनरल के अगर बात करें तो कैलसियम 18 मिलिग्राम आइरन 0.26 मिलिग्राम मैगनीसियम 22 मिलिग्राम और मैगनीज 0.15 मिलिग्राम है तो देखें आइरन, कैलसियम, मैगनीसियम ये सब बाड़ी के अंदर जो बायो केमिकल प्रोसेस चलते हैं उसको रेगुलेट करने के काम में आते हैं तो आप इसको यूज करें और अगर आपको अच्छा नहीं लगता है फिर भी इसको जरूर खाएं और आप कमेंट बॉक्स में लिखे है कि आपको कैसा महसूस हुआ फास्पूरस के अगर बात करें तो 40 मिलिग्राम है 40 मिलिग्राम है अब पोटैसियम 417 मिलिग्राम है और सोडियम देखे सिर्फ 2 मिलिग्राम है और जिंक है 0.23 मिलिग्राम तो देखे पोटैसियम 417 मिलिग्राम और सोडियम सिर्फ 2 मिलिग्राम तो यह सजेस्ट करता है कि यूरीक एसिड वाली समस्या से भी आपको निजात दिलाएगा अगर सरीर में यूरीक एसिड इंबैलेंस हो रहा है तो उसको भी सही करेगा तो इस तरह से ये छोटे-छोटे जो टेप्स हैं इससे आपको बड़ी बिमारियों से बचने में मदद मिलेगी और इस तरह से अग कर दो एस दो देल्द वाली सावाली से भी सबस्टा तो प्राम